Hi everyone, welcome back to my channel Ashriya. कैसे हो आप सब? I hope अच्छे होंगे। आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ ये वाला मेकअप लुक शेयर कर रही हूँ, जिसमें कि मैंने पिंक I look create किया है। तो देखो, मैं तो कोई मेकअप आर्टिस्ट हूँ नहीं और ना ही कोई मेकअप करने में मैं बहुत प्रो हूँ, तो बस मैं कोशिश ही कर रही हूँ। तो I hope आप लोगों को अच्छा लगे। यूट्यूब से ही सीखा है जो सीखा है, तो बस मैं कोशिश करते रहती हूँ, ट्राई करते रहती हूँ कि मतलब कुछ अच्छा करूँ। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है, थोड़ा सा भी, तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आपको ऐसे वीडियोस और देखने को मिले। और आप देखो तो आपको पता ही है क्या करना है। तो यहाँ पे मैंने इस लुक के साथ एक दो नए नए हेयर स्टाइल करने की भी कोशिश की है। आप समझ रहे हो कितनी सारी कोशिशें मैं कर रही हूँ। तो <laughs> यहाँ पे आ, आ, मतलब न्यू लुक ट्राई किया है, तो मे बी आप लोगों को अच्छा लगे। तो बढ़ते हैं अपनी स्किन केयर की तरफ। और स्किन केयर पे मैंने सबसे पहले किया है TONER अप्लाई। और TONER अप्लाई करना आप लोगों को बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये आपके पोर्स को मिनिमाइज़ करता है। और ये मैंने यूज़ कर रही थी गुड वाइब्स का रोज़ ग्लो TONER. और यहाँ पे मैं गुड वाइब्स का ROSE HIP SERUM यूज़ कर रही हूँ, जैसे कि आप देख सकते हो। और ये काफ़ी अच्छा वाला सीरम है। और यहाँ पे मैं गुड वाइब्स का liquorice brightening face cream use किया है। अच्छे से मैंने अपने पूरे फेस पे इसे लगा लिया है। और यहाँ पे मेरा स्किन केयर हो जाता है कंप्लीट। बस अब लिप बाम बाकी था और ये है गुड वाइब्स का लिप बाम वनीला वाला। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से सब कुछ कर लिया स्किन केयर कंप्लीट। और यहाँ पे मैं NY BAE का primer यूज़ कर रही हूँ और काफ़ी अफोर्डेबल रेंज का primer है। मैं इसका रिव्यू आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से अप्लाई कर लिया। और अब मैं NY BAE का BB CREAM यूज़ कर रही हूँ। ये भी काफ़ी अच्छा है प्रोडक्ट है, इसका भी रिव्यू मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और आज ना मुझे कुछ फाउंडेशन यूज़ करने का मूड नहीं था, तो मैंने सोचा BB CREAM यूज़ कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने BB CREAM यूज़ कर लिया। और ब्यूटी ब्लेंडर है पूना स्टोर का। जिन लोगों को नहीं पता है, ऐसे तो बहुत लोगों को पता होगा कि ब्यूटी ब्लेंडर कैसे यूज़ करना है, पर जिन लोगों को नहीं पता है उन्हें मैं बता देती हूँ कि ब्यूटी ब्लेंडर आपको यूज़ करना है। पहले आप अच्छे से उसे पानी में भिगो लें और उसके बाद उसे पूरे अच्छे से स्क्वीज़ आउट कर लें, उसका पूरा पानी निकाल देना है। और उसके बाद अपने फेस पे डैप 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 करना है और वो आपका जो भी आपने कंसीलर, BB CREAM, फाउंडेशन लगाया है वो सब बहुत अच्छे से मिल जाता है। तो यहाँ पे मैं NY BAE का कंसीलर यूज़ कर रही हूँ, जिसमें कि मेरा शेड है कैरामल प्रेट्ज़ल। तो उसी ब्यूटी ब्लेंडर को मैंने यूज़ किया है पूना स्टोर वाला। तो यहाँ पे मैं अच्छे से इसे मिला लूँगी, जैसे कि आप देख सकते हो। जहाँ जहाँ आपको नीड है अपने फेस पे कंसीलर यूज़ करने की, आप वहाँ यूज़ किया करो। जैसे कि आप देख सकते हो मुझे जहाँ जहाँ ज़रूरत लगी मैंने वहाँ यूज़ कर लिया है। और उसके बाद आपको अच्छे से पूरे फेस में उसी ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प से मिला लेना है, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हो। और ये अच्छे से मिल चुका है। उसके बाद मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ मेबलिन फिटमी का कॉम्पैक्ट, जिसमें कि मेरा शेड है थ्री वन ज़ीरो सन बीच। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से अपने बेस को सेट कर लिया है। और उसके बाद मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का अल्टीमेट शेडो पैलेट, जिसमें कि मेरा शेड है ज़ीरो फाइव। तो इससे मैंने अपने आईब्रोज फिल कर लिया और इसी पैलेट से मैं एक पीच शेड ले रही हूँ अपने क्रीज़ को बिल्डअप करने के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं अपना क्रीज़ पे मैं अपने लगा रही हूँ। और यहाँ पे उसके बाद मैं लूँगी स्विस ब्यूटी का H D professional eye shadow palette, जिसमें कि मेरा शेड है ज़ीरो थ्री। इसमें मुझे एकदम परफेक्ट पिंक कलर मिल गया, जिस कलर का मैंने टॉप पहना था बिल्कुल वही पिंक मिला है। तो इसे मैंने पहले तो प्लेस कर लिया अच्छे से, फ्लैट ब्रश की हेल्प से पहले मैं आई शेडो को प्लेस कर रही हूँ और उसके बाद फिर मैं उससे स्मज करूँगी, जैसे कि आप देख रहे हो कि मैं यहाँ पे स्मज कर रही हूँ उसे अच्छे से। और आपको तो ऐसे भी आई शेडो जब आप लगा रहे हो तो आपको स्मज तो करने में टाइम देना ही पड़ेगा, क्योंकि हार्श लाइन दिखने पे ना बहुत ख़राब लगता है। तो स्मज करने में तो आपको टाइम देना ही पड़ेगा। तो जैसे कि आप देख रहे हो मैं दे रही हूँ। और यहाँ पे मैंने स्मज करने के बाद जो मैंने क्रीज़ पे कलर लगाया था वो लाइट ब्राउन कलर और इस कलर को नहीं, सॉरी लाइट ब्राउन नहीं, पीच शेड जो लगाया था वो पीच कलर और पिंक कलर को भी मैंने अच्छे से स्मज कर लिया। उसके बाद मैं दूसरे आई में लगा रही हूँ, एक आई कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ऑलमोस्ट ये भी कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद मैं अपने भी मैं लगा ही रही हूँ। उसके <laughs> बाद मैं अपने आँखों के नीचे भी पिंक कलर लगा लूँगी और छोटे वाले फ्लैट ब्रश की हेल्प से उसे मैं स्मज कर लूँगी। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने लगा लिया है पहले और उसके बाद मैं इसे स्मज कर रही हूँ। हल्का हल्का सा आपको उसे स्मज कर लेना है और काफ़ी अच्छा लगता है जब आप इस तरह का लुक क्रिएट करते हो तो। और उसके बाद मैं यहाँ पे STAY QUIRKY का आईलाइनर यूज़ कर रही हूँ। आईलाइनर लगाने में इतना ध्यान देना पड़ता है ना कि कुछ कहना ही नहीं है। और मुझे लगता है कि इस बात पे मुझसे बहुत सारी लड़कियाँ रिलेट करेंगी कि हाँ ऐसा होता है, आईलाइनर पे बहुत ध्यान देना पड़ता है। तो यहाँ पे मैंने एक आँख में तो आईलाइनर कंप्लीट अच्छे से लगा लिया और दूसरी आँख में भी हो गया। और यहाँ पे मैं मेबलिन का lash sensational waterproof mascara use कर रही हूँ अपने लोअर आई लैशेज़ पे भी और अपर आई लैशेज़ पे भी। तो आप जब भी मस्कारा यूज़ करें तो लोअर आई लैशेज़ और अपर आई लैशेज़ दोनों में यूज़ किया करें। तो यहाँ पे देखो मैं अच्छे से इसे लगा ले रही हूँ। और यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ शुगर का contour de force face palette zero one subtle summit. इसमें ब्लश, हाइलाइटर और कॉन्टोर तीनों ही मिल जाते हैं। तो सबसे पहले मैं कॉन्टोर कर रही हूँ। कॉन्टोर करने से आपका फेस थोड़ा शेप में आता है, तो आपने जो इतना मेकअप किया है तो पूरा वाइट वाइट लगेगा, तो थोड़ा शेप में आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने फेस कॉन्टोर कर लिया। अब मैं नोज़ कॉन्टोर कर रही हूँ और यहाँ पे मैं ब्लश यूज़ कर रही हूँ, जैसे कि आप देख सकते हो।
अच्छे से। <laughs> मैंने ब्लश यूज़ कर लिया है और उसके बाद मैं हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ। हाईलाइट अपने फेस के हाईलाइटेड एरिया में आपको हाइलाइटर यूज़ करना चाहिए, जैसे कि bridge of nose, cheek bone, brow bone और चिन पे, क्यूपिड बो पे और फॉरहेड पे, जैसे कि आप देख सकते हो कि मैं कर रही हूँ। और यहाँ पे हाइलाइटर भी हो जाता है कंप्लीट। उसके बाद मैं वेट एंड वाइल्ड का natural finish setting spray use किया और यहाँ पे मेरा मेकअप हो जाता है अच्छे से सेट। उसके बाद मैं लिप लाइनर यूज़ कर रही हूँ। ये NY BAE का लिप लाइनर है जिसमें कि मेरा शेड है कोरल हाई 7, ये मेरा शेड है। तो पहले अच्छे से मैंने इसे अप्लाई कर लिया, जैसे कि आप देख सकते हो। और इसे अप्लाई करने के बाद जब आप लिपस्टिक लिपस्टिक लगाते हो तो काफ़ी अच्छा लगता है। तो इससे मैंने अच्छे से लगा लिया। उसके बाद ये ELLE18 का कलर पॉप्स मैट लिपस्टिक है जिसमें कि मेरा शेड है आर थ्री वन और ये है फाइनल लुक। तो I hope आप लोगों को ये लुक अच्छा लगा हो और अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा ना तो आपको पता है आपको क्या करना है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, मेरे वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, कमेंट करना है और आप जानते हो यार कि आपको क्या करना है, बार बार बताना पड़ता है, बोलो तो। चलो ठीक है, मिलते हैं फिर अपने नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए और मास्क पहनना मत भूलिए, ठीक है। चलो फिर बाय बाय।